बॉलिवुड की सबसे मशूर कमेडियन टुन्टुन यानी उमा देवी खदरी को सिंगिंग का बहुत शौक था वो अपनी एक सहली के मदद से मुंबई चली आई थी और फिल्म इंडस्ट्री में बतौर सिंगर काम करने लगी कंपोजर नौशाद अली ने उन्हें पहला ब्रेक दिया उनका गाना अफसाना लिख रही हूँ उन दिनों काफी फेमस हुआ था लेकिन नौशाद ने फिर उन्हें समझाया कि नए सिंगर्स के आजाने से उनकी गाई की कहीं खो जाईगी उन्हें आक्टिंग फील्ड में कोशिश करनी चाहिए तो उमा ने शर्त रखी कि वो आक्टिंग करेंगी तो दिलिप कुमार के साथ इस बात पर नौशाद हस पड़े और उनकी ये बात भी मान ली सन 1950 में आई फिल्म बाबुल में उमा को एक छोटा सा रोल दिया गया जहां उन्हें दिलिप साहब के साथ आक्टिंग करनी थी सीन कट होने के बाद दिलिप कुमार ने उमा को देख कर ये सुझाओ दिया कि इस लड़की का नाम टुन टुन रखना चाहिए और फिर क्या उमा देवी खतरी बन गई टुन टुन उसके बाद आर पार मिस्टर और मिसिस 55 जैसी फिल्मों से टुन टुन इतनी मशूर हो गई कि जब भी कोई मोटी लड़की दिखती थी लोग उसे टुन टुन कहकर बुलाय करते थे हुआ पुलाय करते थे रहा हो गए